उत्तरप्रदेश बजट के most important point सबसे पहले देख लेते हैं ये PPT बनी हुई है दोनों language में बनी हुई हिंदी इंग्लिश दोनों में है फालतु कुकू मत करना सारी चीजें हिंग्लिश में बोल चाल वाली भाशा में समझाई जाएंगी सारे फैक्टिस में मैं बताने जा रह बजट सेशन से पहले राजपाल का अभीभाशन होता है तो 20 फरवरी 2023 को गवर्नर जो उत्तरप्रदेश के या नंदी बेन पर टेल उनका एड्रेस हुआ या फिर अभीभाशन हुआ उसमें उन्होंने क्या किया उत्तरप्रदेश की जितनी भी पिछले 6-7 साल के जितने भ पड़ने लाइक हैं लैंग्वेज भी टफ है इसलिए कोई उत्तरप्रदेश का बजट बनाई नहीं पा रहा है चलो आप माई को चिट कर लेते हैं तो बाई 20 फरवरी को अभी वासड़ हो गया 22 फरवरी को उत्तरप्रदेश का बजट पेश किया गया शुरेस खन्ना जी किया है जो कि उत्तरप्रदेश के फाइनेस मिनिस्टर है राज जिपाल ने अपने अभी वाशण में कई सारी चीजे अचीवमेंट में बता है और प्लस इन्वेश्टर को लुभाने के लिए कई सारी चीजे जो सरकार ने प्रयास की हैं उन्होंने बोला है कि प्रदेश में चालू हुआ है इन्वेश्टमेंट के लिए बनाया गया इन्वेश्टर के लिए बाकाइदा सिंगल विंडो पॉर्टल बनाया गया आप देख सकते हैं इन्वेश्टर के लिए प्रदेश में चार पिलर्स पर सुरच्षित निवेश्ट की गारंटी भी है सब यहीं पे आपको प्रोवाइड हो जाएगी इंसेंटिव भाई मैनेजमेंट सिस्टम बनाया गया है टैक्स का वह बेनिफिट देंगे तो मामा पाच इन्वेस्टिमेंट लाओ हम तुमको यह सब बेनिफिट देंगे वही वाली बात है एक यहां पर निवेश शर्ती बना उद्दमी मित्र की तैनाती करी जाएगी कोई उत्तरप्रदेश सरकार का ही ऑफीसर होगा तो इस तरह से इंवेश्टमेंट पर काफी बल दे रही है सरकार इंवेश्टर जो समिट हुए इस बार काफी ज़्यादा फोकस है बड़ी इंपर्टेंट है अच्छे से कवर किया फिर जलकार ने यह भी बताया है बाई कि इंवेश्टर समिट जो हुआ था उसमें हमें यह निवेश्ट जो महाकुम हुआ तो साड़ेस तैटिस लाग करोड का निवेश्ट मिला है सबसे जादा निवेश कहां पर मिला है पस्चिमांचल में ठीक है उत्तरप्रदेश चार भागो में है थोड़ा इसको जूम करके देख चार पार्ट है उत्तरप्रदेश के ठीक है यह वाला है पस्चिमांचल यह वाला हिस्सा हो गया मद्यांचल यह पूरा हो गया इधर बुंदेल खंड और यह वाला हो गया पूरवांचल ठीक है तो सबसे ज़्यादा पर इंडिश्ट्री भी जाता है यहां पर आ रही है एक सेकंड नमबर पर पूरवांचल है वहां पर डिवलपमेंट करना सरकार की प्राटी में है मद्यान चल फिर और फिर बुद्देल खंड मतलब बुद्देल खंड में भी काफी डिवलपमेंट हो रहा है यह सब चीज अगर बताने पड़ेंगे सरकार ने बताएं कुछ फैक्ट जो है कॉंफ्लिक्टिंग भी है वो भी मैं सारा बताऊंगा अगर उत्तर प्रदेश क्या है उत्तर प्रदेश इस ऑफ डूइंग बिजनेस वाली रैंकिंग में अचीवर्स कटेगरी में ध्यान रखिएगा इस साड़े याड़ करोड काउंट के साथ यूपी नमबर वन है एसे ही पीम सुरच्छावी मा योजना में भी 7,4 करोड के इंडॉल्मेंट के साथ यूपी नमबर वन है अटल पैंशन योजना में भी उत्तर प्रदेश में सबस्यादा इंरॉल्मेंट है 피 75 लाग से ज्यादा जिसे इंडिया को 5 टिलियोन डालर की एकुनामी बनाने के लिए सरकार प्रयासरत है वे से उत्तर प्रswnd के लिए भी ऐक ट्रीलियोन इकुनामी की बात हो रही है दो से लिट थbersे से के लेके 27 6.9 लाग करोड का है द्यान रखना मतलब कि इतना पैसा एक्सपेंडीचर करना है उत्तर प्रदेश सरकार को बात समझ में आई कि नहीं ये biggest budget है भी तक कि उत्तर प्रदेश की history में लेकिन ये कोई नोखी बात नहीं है ये हर बार जब budget बनता है तो वो भी घष्टा ही हो जाता है तो ये कोई बहुत important fact नहीं होगा हर बार ये हो जाता है तरप्रदेश में 24 करोड से ज़्यादा population कह रहे हैं कि भाई एक trillion dollar की एकनौमी बना देंगे 2227 में ठीक है बड़े बनने वाले हैं हम लोग अमीर बनने वाले हैं अभी है कित्ते की वो आगे बताएंगे थोड़ा रुकिए ठीक है उत्तरप्रदेश जो है इंडिया की largest consumer और labor market है सबसे बड़ा हो बोकता और श्रम बाजार भी है ध्यान लगना उत्तरप्रदेश जो है इंडिया की GDP में 8% से ज़्यादा का contribution करता है उत्तरप्रदेश अकेले जबकि आप यह समझें यह सरकार इसको achievement की तरह दिखा रही है आप समझें उत्तरप्रदेश की जो population है census में आपने जरूर पड़ा होगा कि भाई उत्तरप्रदेश की जो population है वो total इंडिया की population का 16,5% है ठीक तो और यहां सरकार क्या कह रही है कि भाई इंडिया की GDP में उत्तरप्रदेश ने 8% का contribution किया रहे तो कहा कर लिया यार जितनी हमारी population है इकनोमिक सर्वे का भी डेटा आया है यह एक इंपॉर्टन फ्रेक्टर द्यान रखेगा पर कैप्टा जीएश डीपी जब इस टेट में बात करते हैं तो जीएश डीपी बोलते है जब पूरे इंडिया की बात होती है तो जीडीपी बोलते है इस बार जीएश डीपी कितनी है करेंट प्रैसेज पे 79,396 80,000 रुपए के असपास है अधर ऐसा हुआ है कि इस बार जितना भी डेटा आया है 2021-22 का आया है तो ज़्यादा तर डेटा से 21-22 का है बता रहे हैं भाई उत्तर प्रदेश ने 2021-22 में जो उत्तर प्रदेश की एकोनॉमी है वो 16.8% मतलब जो जीएश डीपी कितना ग्रोथ हुआ है 16.8% समझ रहे हैं आप इंडिया की जो ग्रोथ है उससे जादा है 2023-24 में हम लोग की जो ग्रोथ रेट होगी उत्तर प्रदेश की वो लगभग होगी 19.08% लगभग 19% मैंने आपको बताए कि भाई इस वाले बजट में काफी सारी चीजे 5-6 साल का डेटा भी कही सारा बताए गया 2016-17 में यूपी की जीडी जीएस जीपी थी करीबन 12 लाग करोड के असपस थी कुछ 12 लाग करोड के असपस थी 2023-24 में हो जाएगी लगभग 24 लाग 24 लाग 24 लाग करोड के असपस आप समझ रहे हैं मतलब की कह रहा है कि उत्तर प्रदेश ने पिछले 6-7 साल में जीडीपी को लगभग दोगना कर दिया है ये है बात बड़ा इंपोर्टेंट भी गई ये कई सारे इसमें फैक्ट हैं इसके लागवा भाई 2017 से पहले एंप्लॉयमेंट रेट था 14.4 आज ये बेरोजगारी की दर घटके हो गई है 4.2 परसेंट फिर आप लोग का है रोया करते हो अब एक चीज़ और है ये अगर आप देखें कि भाई उत्तर पदेस में जो पाईसा आता है सबसे ज़्यादा primary sector secondary sector यानी primary sector मतलब अगरी कल्चर हो सब secondary मतलब manufacturing industry हो सब tertiary मतलब services तो भाई GSDP जो है उसमें सबसे ज़्यादा contribution किसका है उत्तर पदेस की GSDP में सबसे आता है tertiary यानी की service sector का second number पे है primary यानी की agriculture 28.4% primary में और भी कई सारी होतनी activity और third number पे है ये आप GSDP के contribution में देखें current prices पे तो 24.6% के साथ है secondary sector आजा ये बताईए जल्दी से comment करके कि भाई उत्तर पदेस में रोजगार देने वाला छेतर सबसे बड़ा कौन सा है ये agriculture कौन सा इंडस्ट्री की services जल्दी से comment करके बताईए GSDP में तो सबसे आदा contribution होता है tertiary से ठीक है और अगर आप growth rate की बात देखें GSDP जो growth होता है उत्तर पदेस का ये market या फिर current prices के हिसाब से तो भाई primary sector ने growth किया है 16.2% इंडिया के से ज़्यादा है secondary sector ने growth किया है 14.9% tertiary sector ने growth किया है 14% 14% important fact ने ध्यान रखिये गई है सुरेश खना जी ने इस budget को पेश किया था मैंने बता दिया पहला ही इस budget को बोल रहा है कि पहला budget है ये अमरित काल का तो ध्यान रखना भाई पहला budget पूछने तो बता देना ये और योगी government का सात्वा लगातार budget है ये योगी 2.0 का second वाला budget है ठीक इवेन अगर आप सुरेश खना जो हमारे finance minister ने उनकी बात करेंगे तो उनका भी लगातार चोता है ये फैक्ट है नहीं मिलेगा लगातार जो भी website के लिसिस करके निकालते हैं हम लोग और यूपी बजट का थीम क्या है 2023 का self-reliant उत्तर प्रदेश आत्मिर बर बनाना थे 6.15 लाग करोड का फिर supplementary budget और दे दिया लगभग 33 करोड का तो टोटल मिला के 2022 थे इसका budget क्या था 6.5 लाग करोड तो यानि कि उससे भी लगभग 0.4 लाग करोड इस बार बढ़ा दिया है ये एक important चीज है कि बजट में नई योजना है कितने रुपए की सामिल करी गई है 32,721.96 करोड की ध्यान रखना यही बात यहाँ भाई उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की एक नॉमी बनाना है पास साल में उत्तर प्रदेश का contribution इंडिया की GDP में कितना है 8% जबकि हमारी जीएशडीपी का कितना परसेंट है 2.81 परसेंट है परसेंट जरूर याद रखना करीबन 68,511 करोड रुपए का है रिवेनु सर्प्लस और फिसकल डिपसिट कितना है उत्तर प्रदेश का यह 3.48 परसेंट करीबन 84,000 करोड रुपए का है ध्यान रखना उत्तर प्रदेश का टोटल जो है यह कर्ज कुल कर्ज और अन्य देंदारियां कितना है यह जीएशडीपी का 32.1 परसेंट है डिरेक्ली सवाला सकता है इसमें 2023 में करीबन 83,000 करोड और लोन लेना पड़ेगा सरकार को मैंने आपको बताया कि वहिया उत्तर प्रदेश का स्टेट डेट टू जीएशडीपी रिश्यो क्या है 32.1 परसेंट तो यानि कि उत्तर प्रदेश का कितना डेट है टोटल यहाँ पे 7,84,000 करोड रुपे सम्तिंग है और डेट में इस सरकार कहां कहां से पैसा लेती है बाजार रिन से हो गया अलप बच्चत हो गया ठीक है विप्तिय संस्ताओं से रिड़ ले लिया, पावर बॉर्ण से ले लिया, इलियन गवर्मेंट से ले लिया, बहुत से हम पेंशनी दियां से ले लिया, इस तरह से कैसा रहा है, तो वाई सबस्यादा इस्टेट अपना जो डेट है, उसमें पैसा उत्तरवदेश के सिर्कार कह से किता रहा है, यह वाला टैक्स रिवेनु है, यह नॉन टैक्स रिवेनु है, ठीक है, तो उत्तरवदेश में आप देख सकते हैं, टैक्स रिवेनु किता है, स्टेट का खुद का टैक्स है 2.6 लाग करोड रुपे, और जो इस सेंटरल गवर्मेंट से मिलता है, 1.83 लाग करोड रुपे, कुल मिला के किता बना, 4.5 लाग करोड के असपास, यह रिवेनु है, उत्तरवदेश का रिसीट, ठीक है, और कैपिटल कितना रिसीट है, यह करीबन 1.12 लाग करोड के असपास, तो कुल प्राप्तिया उत्तरवदेश के कितनी है, 6.83 लाग करोड के असपा यह आप देख सकते हैं 84 एजर करोड के असपास है 3.48% है इतना यही मेन होता है मेनली बागी तो इसमें लिबिल लिबिट चलता रिता है जारू परने की डॉक्मेंट दिये जो इंपोर्टेंट है वो आप समझो बस ज्यादा लिबिल लिबन ना करो अब इस टेट के जो को ट सबसे अधर टेक्स कहां से आता है तो नंबर वन आपका जीस्टी ही रहेगा ठेक है नंबर दो पर इस्टेट इक साइज हो गया नंबर तीन पर सेंस टेक्स हो गया आप देख सकते हैं यह तोटल वाही राज्य वस्तोय हम सिवा कर फिर यह उत्पात सुलक हो गया और नंब परसेंट अभी मैंने बता है फिसकल इपसे इतना है और जो है डेट टो डिजी जी एसडीपी रेश्यो किता है तर्टी टू पॉइंट वन परसेंट एक चीज़ और थी कि भाई इंवेस्टर समिंट में हम लोग को साड़े तर्तित लाग करोड रुपय का जो है निवेश सबसे ज्यादा कि सेक्टर को मिला है निवेश यह इनरजी करीवन साड़े चार लाग करोड का निवेश मिला इनको जिससे एक लाग से जादा रोजगार के लब रोजगार क्रीट हो जकते हैं ठीक है तो यह एक इंपर्टेंट जी त्यान रखिए इस बड़े इलोकेशन है को कि पिछले छह-साथ साल का पूरा कंपाइल कर दिया है तो यह सब इलोकेशन आपको याद करने के पड़ सकते हैं यह इसका चाहें तो आप स्क्रिंशॉट ले सकते हैं बाकि हम लोग बताएंगे ही वह कोई टेंशन प्रदेश ने दो योगी सर जी कह रहे थे जो बजट ठीक है उसके बाद भाई primary sector ने कितना ग्रो किया तो यह देखो primary sector ने 16.2% ग्रो किया फिर secondary ने कितना ग्रो किया यह 14.9% ग्रो किया तरसनी ने कितना ग्रो किया यह देखो tercery है 14% ग्रो किया यह है main pick एक यह important news type की pick थी है भाई 13 express way बनाने वाला देश का पहला राज बनने की और ग्रिसर है उत्तर प्रदेश ठीक है प्रदेश में कुल आप देख सकते हैं 1225 किलो मेटर के 6 express way और डेडिव क्रिया शील है गोरगपुर से लेके जो है पूर अंचर एक्सप्रेस जो है बन रहा है करीब 91 किलो मेटर लंबा है यह गोरगपुर लिंक एक्सप्रेस वे त प्रतम फेज के अंतरगत उत्तर प्रदेश के सभी जो डिस्ट्रिक्ट हैं जो जनपत हैं खुले में सौथ से मुक्त हो चुके हैं अब सेकंड फेज चला है इसमें ओडिया प्लस बनाया जा रहा है ठीक है कई सारे यहां पे व्यक्तिकत और समुधायली समुधाइक सोचाल प्रदेश को तेरा पुरिश्कार मिले हैं तुम लोकेट आउट पूझ्यक चक्कर में उधर चले गाए पिर वो पढ़ानी चीपने हैं अरे यार जो पढ़ा रहा है वो पढ़ो चुप चाप चलो इस जगह थे हम लोग उत्तर प्रदेश का जो है इस्टेट डेट टू जी प्रदेश को अपना फिसकल डेट और कई सरे डेट सरकार हैं उसका तो मान नहीं पात नहीं है उसी के मतलब जो रूल बदल देती हैं बार बार वह इसे ही अभी देखिए दोजार तो तेश जो इस इंटर गौर्रमेंट ने पर्मिट किया था फिसकल डेट को कि ये भाई ज अटा किया हो दार-दार लिया हो ये सब चीजे ठेक है तो ये उत्तर प्रदेश का कितना चला 3.48 प्रदेश जस्ट ये लिमिट में आ गए अब देखिए उत्तर प्रदेश में अभी आपने देखा 6.9 लाग करोड का इंवेश्टमेंट है याँ पे एक्समेंडिचर है सब आ जाता है ये इस जो है रिवेनु का सैल्डी में ही जा रहा है ठीक अभी टैक्सेस का आप भी मैंने बता दिया ता पिक दिखा दी थी पिक आप देखी चुके हैं आप तो समझी के होंगे जो उत्तर प्रदेश का टैक्स कलेक्टिन है उसमें सबसे आदा भाई जीस्टी आता है जीस्टी में भी सबसे आदा स्टेट का आता है नमबर टू पर है एक साइस वाला यानि कि आपका राज्यूत पात शुल्क और नमबर त्री पर है सेल्स टैक्स आने की बिक्री कर ठीक है ये एक पिक आती है आपने देखा होगा ये जो यूनियन बजट होता है उसम प्राना पड़ेगा दूसरों तो वो ना करना पड़े इसलिए यहां पर ये सब बनाया गया है बजट में वाई रुपिया कहां कहां से आता है सबस्याद है खुद का टैक्स रिवेनु आ जाता है थर्टी पॉइंट पॉइंट पॉट्सेंट आप देख सकते हैं नमबर द पूजी गत परिवे में कैप्टल वाले एक्सपेंटिचर में कैप्टल आउटले में है यह नमबर दो पे अभी हमने बताया क्या कि भाईया यह जो वेतन है वेतन बहुत ज़्यादा जा रहा है सेलिवेली के चक्कर में काफी पैसा जा रहा है सरकार का अब सोचिए जो सबसेडी का आप देख सकते हैं उत्तरब्रदेस में कितना 3.9 परसेंटेज जो है कर्चा किया जाएगा ब्याज में 7.4 परसेंट बाहिता लोल लिया है तो प्याज तो देना पड़ेगा लोकल गवर्मेंट के लिए कितना 3.5 परसेंट है ठेक है अभी मैं इस एक्ट की चर 22.1 परसेंट है और जिसमें से सबसे ज़्यादा जो हमने डेट कहां से लिया है सबसे ज़्यादा कहां से हमने पैसा लिया है वो है बाजार रिंट से 22.6 परसेंट तो सरकार ये तो बता रही है कि 2012-2013 से 2012-2024 तक इन्होंने GSDP को लगभग डबल कर दिया लेकिन सरकार को य दारी है वो तीन मुना बढ़ी है तो ये भी पैट जानना चाहिए आपको ऐसे ओफीसर दिमाग खुडा रखो और जगह है कोई चीजों के सिर्फ बेनिफिट नहीं सब कुछ पता करना है 360 डिग्री अनलिसिस होनी चाहिए भई यार चीज की तब ही बनो गया ओफीसर सब क जानो, Master of None, Jack of All Trade वो आली पॉलसी रखो खैर उत्तरप्रदेश की एक परिटन नीती आई है टूरिजम पॉलिसी दो जर बाइस इसका टार्गेट याद रखना प्री में डारेट कुछिन आ सकता है मेंस बेबिस में कुछिन बन सकता है भाई बजट ने ये इन्वेश्टमे के अंदर ठीक है पांस सालों के अंदर दो जार बाइस से सताइस में हमारी जीडी जीएसडीपी को भी जो है कितना करना है वन ट्रिलियन डॉलर अब चलो कुछ कुछ प्रोवीजन पर आ जाते है भाई इस बार जो टैबलेट्स और स्मार्ट फोन बाटे जाएंगे स्वाम का फोकस कर रही किसी तरह जो है उत्तर प्रदेश का डिफलप्मेंट हो जदा जदा ग्रोथ हो उसी के लिए उत्तर प्रदेश जो electronic manufacturing policy है उसको 401 करोड रुपे दिया गया है ठीक है इस्टेट डेटा सिंटर के लिए 85 करोड रुपे दिया गया है स्टार्ट अप पॉलिसी क के लिए युवा उद्यमियों को प्रोचाइद करने के लिए क्रशीत त्वरत त्वरक ये कोश यानि की agriculture accelerator fund में 20 करोड रुपे बजट का प्रोविजन दिया गया है ये इंपोर्टन जादा है ये एक बार बाद देख लिए सुन लिजे तोड़ा बहुत पहचान लिजेगा उत्तरब्रदेश सरकार का आप देख सकते हैं कि सबसे आदा जो है बजट अलोकेशन अगर आप देखें जल जीवन मिशन में सरकार बहुत ज़्यादा सीरियस है 2022 में भी करीब 19,000 करोड रुपए आप देख लिजेगा टार्गेट किया है बाई टार्गेट यह है जल जीवन मिशन के तहट वर्स 2023 में उत्तरब्रदेश के सभी 2.26 करोड परिवारों को कारशील घरेलू नल कनेक्शन उपलब्द कराकर शुद पेजल उपलब्द कराना है मतला पानी का पीने का पानी देना है साब साब यह बात है कितने हाउसोल्ड को 2.26 करोड हाउसोल्ड को है यह ध्यान लगना यह चीज़ भारत के पहले हाई स्पीड रीजिनल रैपीड ट्रांजिशन सिस्टम आर आर टीयस के तहट दिल्ली और मेरट के कोरिडोर के निर्माण के लिए उत्तर प्रदेश बजट ने कितना दिया है तेरा सो चै करोड रुपया दिया है यूनियन बजट में भी करीबन 3500 करोड रुपया मिला है इसके लिए यह जो रर टीयस बन रहा है दिल्ली गाजियाबाद मेरट रर टीयस कोरिडोर के लिए ठीक है टोटल कॉस्ट इस प्रजट की कितनी है 30,724 करोड रुपय जिसमें स उत्तरप्रदेश गवर्मेंट का शेर कितना साड़े 6,000 करोड रुपय है ठीक मेट्रो में भी काफी लोकेशन किया है कानपुर मेट्रो को दिया है पांसो पचासी करोड आगरा को 4,65 करोड रुपय दिया है एक बार देख लिए बस 100 करोड रुपय और दिया है बाई कि य परीबन 51,000 करोड रुपय ट्रांसफर किये गए हैं किसानों को DBT यानि कि डारिक्ली उनके अकाउंट में किये गए हैं उत्तरप्रदेश जो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट हुई ती इस बार बहुत ज़्यादा इसकी चर्चा है बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है एक कई सारे कंट्री के लोग आये बड़ा जो है अग्रिमेंट हुआ 19 जार अग्रिमेंट हुए हैं और 33.5 लाग करोड के यहां पर साइन किये गए हैं सबसे आदा कहां पर किस फिल्ड के अग्रिमेंट में साइन हुआ अभी हमने देखा भी तार रेनेवेबल इनरजी ठीक है इस बार भाई G20 समिट में जो है की मेजबानी इंडिया कर रहा है दोजर तेज में और इसमें कई सारी मीटिंग होगी जिसमें से 11 बेट के उत्तर प्रदेश में आयोजित करी जाएंगी कहां पे होंगी उत्तर प्रदेश के चार सिटी में होंगी 11 बेट के लखनव आगरा वारा नसी और ग्रेटर अनुटा इस पीच में बाकाइदा डिटेल में लिखा है सारी चीज़ें इस पीच भी देखेंगे अभी हम फिर उत्तर प्रदेश की एक बड़ी इंपोर्टन इसकी में चीफ मिनिस्टर करन्या सुमंगला योजना दोजर तेश चोबिस के लिए इ इस समय प्रदेश में लगबग साड़े बत्तिस लाग महिलाओं को साहता प्रदान की जा रही है फिर एक सामुईक विवा इसकी में जिसमें की सभी वर्ग की लड़कियों को यहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा सभी क्लासिस की उसके लिए 600 करोड रुपय है यूपी जारी उत्तर प्रदेश में यह बताया है बजट जैसे सामुईक वाला में सारे जो है क्लास की ललकें पाटिस्पेट कर सकते हैं वैसे वो बीसी में भी एक अलग से दे दिया गया है 500 करोड रुपय का कि भाई शादी के अनुदान के लिए यह ठीक है और यह रूरल वोमन क का मिन्टेनेंस के लिए जो अभी रोड है उनको मिन्टेनेंस के लिए भी जो है यहाँ पर पैसे दिये गया है मतलब आई ले रोड बना लो उसमें पैसा ले लो फिर मिन्टेनेंस के नाम पर उस पर भी पैसा देना पड़ता है भाई मिन्टेन रखना है चीज़ों को एना 248 करोड रुपए का यहां पे प्रोपोजल है ओल्ड एज और जो फार्मर पेंशन इसकी में उसको लागू करने के लिए यानि कि ब्रद्दावस्ता और किसान पेंशन योजना के लिए 7248 करोड रुपए का बजट प्रोविजन प्रस्तावित किया गया है 1120 करोड रुपए जो है दिव्यांग पेंशन योजना के लिए यहां पे अवंटित किये गए हैं और 42 करोड रुपए लेपरेसी जो है पेंशन स्कीम के लिए यानि कि कुष्ट पेंशन योजना के लिए 42 करोड रुपए की देंश्तावित कुल मिला के भाई बात यह उत्तर प्रदेश पांच इंटरनेशनल इसमें हो जाएंगे एरपूर्ट और सोला डोमेस्टिक एरपूर्ट हो जाएंगे आने वाले सालों में प्रेजेंटली तीन इंटरनेशनल एरपूर्ट वर कर रहे हैं लखनौ कुशी नगर और वारानसी ठ लिए है किस चीछ के लिए कि जो उत्तर प्रदेश में O.D.O.P. एवं हष्ट चिल्फ उत्पाद है उनकी मार्केटिंग के लिए ठीक है ताकि जो O.D.O.P. के जितने भी प्रोडेक्ट है उनकी मार्केटिंग को बढ़ाया जासके जो हैंडी क्रवाट प्रोडेक्ट हैं उ सिटेंशियल फैसल्टीज कॉप के लिए मतलब पुलिस की आवासी सुवदाओं के विकास के लिए एक हजात करोड रुपर दिया गया है ठीक है दस करोड यहां दिया गया है जो यह एजडी आरब की फोर्स है उसको वेकल प्रचेस करने की लब राज यह आपदा प्रतिक्रि नेरट बनाया गया लगनो नोयटा को फिर बना कॉनसा फिर बना कानपूर वारह रनसी और फिर आगरा गाजियाबाद और प्रय राज के साथ उत्तर प्रदेश में साथ पुलिस कमिशनरे इंप कर देते हैं और जब भी कोई यह commissioner rate बनता है तो सबसे पहले उस district को बागाइदा metropolitan city बनाया जाता है फिर district को कई सारे zone में divide किया जाता है फिर कई सारे ACP post किया जाते है देखे नॉर्मल district में क्या होता है DSP को क्या बोलते है CEO circle officer जब commissioner rate system लागू होता है तो में क्या बोलते है इसको जो CEO होता है FDA DSP होता है इसको बोलते है ACP assistant commissioner of police ठीक है बहुकाल ही लगती है पोस्ट नाम से तो इसमें police के rights काफी सारे बढ़ जाते हैं कोई भी investigations related even कई सारे जो ये police commissioner होते हैं ये पूरे के पूरे एक commissioner rate के मतलब कुल मिला के king कहा जाते हैं ये कई सारे इनके पास magistrate की भी power हो जाते हैं ठीक है तो कई सारे law and order से related जो rights है वो भी इनको दे दिया जाते है commissioner को सबसे पहले जो commissioner rate system है वो लाया कौन था बिटिश लाया था कोलकता में सारे इतने बात में clear है फाल तो लिब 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 बागी commissioner rate system के बारे में थोड़ा बहुत और ज़्यादा पढ़ लेना main sense में इसके analysis पूश सकते हैं अभी तो यहां पे budget के point of इसे बताती है मैंने जित्ता ज़रूरी था इंट्रास्ट्रक्चर में खुब पईसा सरकार खर्चा कर रही दो नया link express पर आने वाले जहासी link express पर हो जाएगा और चित्रकूट link express वे के लिए 235 करोड रुपया अवंटित किया गया है मेरट से प्रियाग राज तक 594 किलोमेटर लंबे गंगा एक्सप्रेस वे के लिए 36,230 करोड रुपय प्रोपोस किया गया है अब देगे गोरखपुर link express वे के दोनों तरफ गोरखपुर में एक ओद्योगी गलियारे के विकास के लिए 200 करोड रुपया वंटित किया गया है तो इंड़स्टियल करोड जो गोरखपुर में बनाया जा रहा है उसके दोनों तरफ जो है यहाँ पे गोरखपुर link express वे के दोनों तरफ यहाँ पे इंड़स्टियल करोड रुपय का एलोकेशन किया गया है यह बड़ी important चीज़ है आयोद्या को एक model solar city बनाएंगे ठीक है और आयोद्या में एक international sport complex भी बहुत जल्दाने वाला है राम मंदिर तो भाई बनी रहा है बहुत जोड़ जोड़ से जैश्री राम इसी बात पे बोलोई आप चलो बात कर लेते हैं कि भाई GSDP अपनी है किती एक ट्रिलियन करोड तो बना लोगे बाबाजी ने बोल दिया आपने सुन लिया समझो तो कई ना क्या चाहते हैं 2022 ते होते हैं एक के बाद 6 जीरो एक बिलियन में एक के बाद 9 जीरो एक ट्रिलियन में एक के बाद 12 जीरो समझ रहे हैं तो भाई 500 बिलियन डॉलर है यानि कि इसका यह मतलब हुआ कि एक ट्रिलियन में हो गए 1000 बिलियन डॉलर और अपनी किती है 500 तो यानि कि हम जित्ते पे हैं उसका चार गुना बनाना है अगले 5 सालों में बात समिझ में आई कि नहीं दद्दा जी तो जितने हम है उसको 4 गुना करना है अपने को 5 सालों में 2.27 तक चीक है ये बीजेपी के कई सारे संकल पत्र थे वह उसमें भाई वादा किया हुगा तो वादा किया तो निवाना पड चूटती ठीक है तो जो सबसिडी मिल रही है एक एलेक्ट्रिक सिटी कंजम्शन जो प्राइवेट ट्यूबल ओनर्स हैं उनको दिया जाएगा पचास परसंट से बढ़ा के अंडेट परसंट की सबसिडी दी जाएगा उसके लिए पंद्रा सो करोड रुपय का लोकेशन किया प्रस्तावित है तीन वर्सों में करना है पूरा तो पंद्रा सो चोवन करोड रुपया पर प्रपोस किये गए हैं ताकि ग्रीन इनर्जी कोरिडोर बंदेल खंड में डिवलप किया जा सके ताकि हम लोग सोलर प्लांट से सोलर जो पावर प्लांट होते हैं उनसे नर्जी ले सके हैं तीन साल में करना है जैन रकना है जो लेबर्स होते हैं उनके बच्चों के लिए भी सरकार सोच रही है कि भाई उनको निश्यलक सुच्छा मिले और वो भी गुडवत्ता पूर्वक मिले ठीक है तो उसके लिए क्या कह रहे थे सरकार कि एक रेसिडेंशल स्कूल यानि कि आवासी विद्याले की स्थापना करी जाएगी सारे जितने भी उत्तरवदेश के मंडल हैं बताओ जली कमेंट करके उत्तरवदेश में कितने मंडल हैं डिस्ट्रिक्ट तो सब जानते होगे मंडल भी तो जानते ही होगे यार 18 मंडल हैं उसके अलावा भाई वित्ती करोड रुपए ले लो फाइनेशल एसिस्टन किताबे लयाओ मैग जीन लयाओ तीन साल तक के जो लोग जो है लब शुरुआती तीन सालों के लिए दे रहे हैं यह और पांच करोड रुपए का कॉर्पस फंड भी यहां पे इस्ताफित कर दिया है इत्ता इंपोर्टन नहीं देख लो चौदा नया मेडिकल कॉलेज आएंगे उसके लिए 2491 करोड रुपए यहां पे बजट में यहां पे दिये गया है इनको 25 करोड रुपए भाई फार्मा पार्क के लिए है इलोकेट किया गया है 20 करोड रुपए है उत्तर प्रदेश इंस्टिट्यूट ऑफ फार 25 करोड रुपए दिये हैं सरकार ने किस चीज के लिए कि भाई आप फार्मा पार्क्स इस्टेब्लिज करो इस्टेट में तो फार्मा पार्क्स के लिए 25 करोड का लोकेजन गया बज़र में द्यार नकना यह पूची जा सकती है 200 करोड रुपए दिये गा है कि जो ओडी ओ स्कीम के लिए 12631 करोड रुपए का यहां पर लोकेशन किया गया है ठीक है 1655 करोड रुपए का लोकेशन किया गया है प्रदान मंत्रियात निर्बर स्वस्त भारत तियोज्जा में 25,350 करोड रुपए का जल्ड इवन मिशन में मैंने बता है आपको one of the highest है ठीक है यह वाल मिशन रूरल के तायत और प्लास्टिक मैनेजमेंट 330 डिवलोपेंट ब्लॉक्स के लिए 2490 करोड रुपए 14 नए अमेडिकल कॉलेज जो खुल रहे है उनके लिए करीबन साड़े आठ जार उनमें सीटे है ठीक है आब आरा पश्यों की देखबाल के लिए भी सरकार ने प सुलर सिटी ठीक है और अयुद्या को डिवलप कौन कर रहा है यहां पर बनाया जाएगा और बिंटरनेशनल स्पोर्ट कॉंप्लेक्स भी यहां पर बनाया जाएगा उद्या में आप देख सकते हैं कि सलक चौड़ी करण के प्रजेक्ट भी चल ला है चल्दी सल्दी दो सा और इसके लिए बाकाइदा सरकार ने प्रोविजन भी किया है 317 करोड रुपे का प्रोविजन किया है उत्तर प्रदेश सोलर इनरजी पॉलिसी 2022 प्रिलिम्स के लिए भी जरूरी है मेंस के लिए भी जरूरी है ध्यान से इसको पढ़ लेना समझ रहो कि नहीं समझ रहो इनरजी डिवलपमेंट एजनसी ठीक है क्या फोकस करेगी कुल मिला के लो कॉस्ट और रिलैबल पावर देनी भाई उत्तर प्रदेश के जितने भी लोग है और जो हमारा डिपेंडेंस है वाजिल फ्यूल्स पे उसको थोड़ा कम करना है पॉलिसी का टार्गेट क्या है ब लोजर 26-27 तक करें गई है कि पहले भाईया अयोद्या को मॉडल सिटी डिवलप कर देंगे मॉडल सुलर सिटी और उसके बाद सोला और मुनिस्पल कार्परेशन को इसी की तरह डिवलप किया जाएगा सोलर सिटी तो हर जगे सोलर ही सोलर दिखने वाला उत्तर प्रदेश म जब पेश किया गया था तो बिरोधी पर्टी वाले नाराज हो गय थे जो आजम खाने वो कई सारे केस में हैं शायद अंदर इसलिए उनके समर्फन समर्थन में सब लोग सेरवानी पहिन के पहुचे थे कह रिए इसका कोई आ नहीं सकता है यह से इंट्रेस्टिंग पॉइ को का और तीन लाग से ज़्यादा निर्मान इस्तिलों का पंजी करण कराया जा चुका है यह कामगार म्रत्यू वाद दिव्यांगता साहता योजना वर्कर्स डेथ एंड डिसेबिल्टी एसिस्टेट स्कीम के तायत अगर किसी की डेथ हो जाती है वर्क प्लेस में किसी वर फच्चों के लिए तो उसके लिए बाकारता है कि रेसिदेंशियल स्कूल भी खोला जा रहा है सारे डिवीजन में एठारा के ठारा डिवीजन में और अभी तक करीबन साड़े छे लाग बेरिफेसरी में रेजिटर्र करा चुके है प्रद्रानमंत्री श्रम योगी मांधन योजना में सरकार का कहिना है कि बाई प्रदेश के सबसे ज़्यादा बालश्रम से प्रभावी जिलो के होट स्पोट को जहां मतलब बच्चों से जो है मजदूरी ज़्यादा कराई जा रही थी उनको बालश्रम मुक्त घोशित कर दिया गया है ज़्यादा तर ठीक है 490 ग्र मैनोर्टी अफेर्स है उनकी स्कीम है यह लोग क्या करते हैं स्कीम के अंदर में कि भाई फ्री कोचिंग देंगे फ्री एलाइट जो है फ्री कोचिंग दिया जाएगा इस यह मैनोर्टी कमिलिटी के जो इस्टूडेंट्स हैं और उनको प्रपेर किया जाएगा कि कॉम्ट प्रपोजल के लिए प्रदेश में पुलिस विभाग के अधिकारियों करमचार्यों को आवासी सुविधा चेत्र में उपलब्द कराने के लिए चार सो करोड रूपे की बएस्ता ध्यान रगिए चार सो करोड रूपे हैं पर इस्टेशटर रिया गया घ्या अरबन एरिया के लिए और 10 करोड रूपे का प्रोविशन किया गया पहले भी देख चुक है हम लोग सो करोड रुपए का किस ले दिया गया है असाद दुरूगों की चिक सा के लिए सो करोड रुप रुपए दिया गया है यह जो है यहां पर इस्टेट यूनिवेस्टी भी जो है उकतरवधे सरकार ने से किया है तो शक्ति पीट मा शाकूंपूरी देभी के परिटन विकास के लिए 50 करोड रुप का प्रवीजा नहीं द्यान नकना है प्रयागराज में विकास लेते हैं भाई एयरपोर्ट मेट्रो के लिए 10 बड़ी घोशना हैं वही सारी चीज़े कुछ एक दो पॉइंट यहां पर रिपीट होने वाले हैं आगरा मेट्रो के लिए 465 करोड वाराणसी और गोरपूर के लिए 100 करोड ठीक है रोपवे रोपवे कहा कहा पनेगा वाराण और अन शहरों के लिए 500 करोड रुपे 585 करोड जो है कानपूर मेट्रो के लिए फिर मेरट कोरिडोर रीडिनल रैपिट सिस्टम के लिए 306 करोड सबसे पहली बताया था दिल्ली मेरट गाजियाबाद के लिए ठीक है जेवार एरपोर्ट में दो रन्वे थे इनको बढ़ रूरल हल्थ मिशन अभी तीन बार हम कह चुके है राष्ट्री ग्रामीर स्वास्त मिशन के लिए प्रस्तावित है मतलब यह बजट के इंट तक आते हैं आते हैं अल्मोस सारी चीज़े आपको रटी हुई होगे प्रदान मंत्री मात्र वंदना योजना के लिए 320 करोड पर यूपी बजट में प्रदान मंत्रियात निरिभर स्वास्त भारत योजना के लिए 1655 करोड परस्तावित है एस जी पीजी आई में अरे यह तो बेकार इतना नहीं इंपोर्टन युवाओं के लिए क्या क्या किया है देख सकते हैं आप पास साल में दो करोड चात्र चात्र को टैबलेट और स्मार्ट फोन दिया जाएगा स्वामी विवेका नंद वाली स्कीम के तहत 3600 करोड पर परस्तावित हैं इस टार्ट अप नीती 2020 के तहत क्रशी चिकिट्सा उर्जा खादी सिच्छा पर रेटर्न में इस टार्ट अप को बढ़ावा दिया जाएगा इस साहरनपूर फतेपूर और पलिया में स्पोर्ट स्कॉलेज है बनने वाला है मेरेट में बन रही जो ध्यान चान स्पोर्ट उनिर्श्टी के लिए 300 करोड पर परस्तावित है युवा वकीलों को 3 साल के किताब के लिए 10 करोड रुपर परस्तावित है अर्टिफिशल इ इंडिया उनिर्श्टी के लिए 30 करोड का प्राविदान किया गया है जो के लो भाई यूपी में जो है डिफेंस कोरिडोर कहा कहा है ये भी आप देख लिए इंडिया में बाई दो डिफेंस कोरिडोर है टोटल मिला के इंडिया में पहला यूपी में बन रहा है दूसरा तमिलनाडू मन रहा है। उत्तर प्रदेश के कौन कौन से नोड़ सें आगरा, लीगर, चित्रकूर्ट, जहांसी, कानपूर, लगनाव। लियार रखना है चीज़े। यह है उत्तर प्रदेश डिफेंस इंडरस्ट्रीयल कॉरिडोर के 6 नोड। इंपोर्टेंट है। होगी गलियारा यानि की इंड़स्ट्रियाल को लिडोर बनाया जाएगा ओए लेलवे के कई सारे बढ़े पुर यह सभी इंपॉर्टन इतना नहीं है मेरट से प्रयाग राज तक लगभग 594 किलिम्टर लंबे एक्स्प्रेस वे के लिए 36,230 क्रोड रुपए से तैयार हो र किलिम्टर लंबाई की 75 सड़कों के निर्मान किये गए और काफी सारी चीज़े की गए दस हजार करोड से एक हजार एकड जमीन पर अंतर राश्ट्री फिल्म सिटी तयार की जा रही है कहां तयार की जारी जल्दी से वो बताईए कों से सिटी में तयार हो रही उत्तर प्र साल मैंने देखा है आप लोग को लगता है कोई साल हुआ भी तक सरकार को इस तरह बहुत ज़्यादा द्यान देने की जरुवत है बहुत सारे लोगों के साथ साथ साइबर फ्रॉड हो रहे हैं और कुछ भी नहीं होता है चाहे थाने हम जाओ चाहे कुछ भी रिपोर्ट कर करना ज़्यादा जरूरी है जैसे भू माफियों की जो है अवैद कपजे की यहां पे जमीने चुटवा रहे हैं तो यह वाला अच्छा एक कदम है माफियों को मिट्टी में मिला देंगे योगी जी कहते हैं बिलकुल सही बात है भाई माफियों को मिट्टी में मिला दो बि 43.18% की कमी आई है, दहज मृत्तु में कमी आई है, काफी सारी चीज़े आपे, क्राइम कम हो रहा है, मतलब कुल मिला के, सारी चीज़े आद रखने जरूरत नहीं, जो मैं important बता हूं, मैं अभी तक वो आप याद रखिए, कोई आप लोगों में से, जो most important जितने मैंने point बता है, 1554 करोड से, बुंदिल खंड में सौर उर्जा परियोजना के लिए, ग्रीन एनर्जी कोरिडोर टू बनाया जा रहा है, अभी हमने डिसकस किया थे, साड़े 6,000 करोड रुपए से, विद्ध वित्रण को बेहतर बनाने के लिए, रिवेंट डिस्टिब्यूटर सेक्टर स्कीम की सुरात की गई है, जूपी में 30,806 मेगा वाट विजली का टार्गेट है, 2016, 2017 में 16,000 तरद डबल हो गया लगबग, ठीक है, पंद्रा सो करोड रुपए से, जो है, निजी नल उपोगताओ को 100% शूट देने की गुस्टना की गई, पहले 50% ती है, ये इसमें जो बढ़ते जा रहे हैं, उनको याद कमिक जरूरी नहीं, जैसे कुछ-कुछ नई स्कीम आई है, जैसे उत्तरब दे सौर उर्जा, ये स्कीम 2022 से 27 तक क्या करेगी, ठीक है, कितना इसका टार्गेट है, इस तरह कोईशन आते हैं, ध्यान लगएगा, और भी कई सारी होजन जो गोरगपुन नगर इस्तित है, गोड, धोड या, नाला और रामगड ताल के जीवनों धार के लिए 6500 करोड उपर दिया जाएगा, नई समी, नीती 2022 का बजट 15% बढ़ाय गया है, पहले पेज में पचार करोड दिये थे, फिर उच्छ सिच्छा में भी बजट के लिए काफी घुसना की गई है, विंद्याचल धाम मंडल में मा विंदवाष्णी राज विश्व द्याला की स्थापना के लिए 50 करोड उपर दिये गए हैं, देवी पार्टन मंडल में मा पटेश्वरी देवी राज विश्व द्याला के लिए 50 करोड उपर दिये गए हैं, आप रैंकिंग की बात करिए वाई तर्बदेश बजट में सरकार ने बार बार नायक का मतलब होता है नैशनल असेस्मेंट एंड एक्रिडिटेशन काउंसिल ये क्या होता है गौवर्मेंट और्गनाइजिशन है हायर एजूकेशन के लिए ये जितने भी उनको रैंकिंग देता है एक और्टोनमस बॉड़ी है ये यूजीसी इसको फंडिंग करती है वो हेड़कॉर्टर इसका बैंगलूरू में तो किंग जोड मेडिकल कॉलेज जो मेडिकल उनिस्ट्री उद लखनाव की है जो वो उत्तरवदेश की पहली एसी मेडिकल इंस्ट्टूट बन गया जिसको नैक का ए प्लस ग्रेड मिला है ठीक है और मदन मोहन मालवियत तकनीकी विश्वध्याले ये ऐसा गवर्मेंट इक्रिष्टी बन गया है उत्तरवदेश का जिसको ग्रेड ए मिला है एन ए एसी नै नेक रेंकिंग में और भी लगनाहू को रगपुर को एडबल प्लस रेंडिम मिली है कानपुर करशी विश्व द्याले को नेक रेंकिंग ट्राप्त हुई है बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है यह कन्या सुमंगला योजना एक हजार पचास कुरोड का है लोकेशन है हम लगनाओं से चलोई थी इसमें क्या है बाई पंदा जार रुपे देने हैं फैमली जहां पर गल्चाइड है च्छाए है इसके लिए क्या है कि बाई करने असुमंगला के लिए जो बेनिफिसरी है वो तरपदेस का रेसिडेंट होना चाहिए और दो यहां पर डॉक्टर्स होनी चाहिए तीन लागश से कम की उनकी सालाना इंकम होनी चाहिए एडॉप्टेट जो गल्स होती हैं को ली गई बालिकाएं भी सिज्जञा में शामिल होसकती हैं बालिकाओं को वित्ती साहता प्राप्त करना प्लस उत्तरवदेश में लड़कियों को उनकी सिच्छा प्राप्त करने पूरी करने मदद करना और जेंडर एक तरह से बेनिफिट हैं मेंस में कामा सकते हैं कुछ-कुछ पॉइंट प्रीकिल एफेक्ट जिरू नहीं नहीं कानपूर मेट्रो को 585 करोड रुपे दिया है उत्तरवदेश सरकारने बजट में ठेक है एक कानपूर में अगर आप देखें एक फेस आल्रेड़ी कंप्लिट हो चुका है नौ किलोमेटर बन चुका है दिसम्बर 2021 में मोदी जी ने उसका इनागरेशन भी कर दिया था करोड रुपे का लोकेशन किया गया है किस चीज के लिए जासी लिंक एक्सप्रेस वे के लिए और चित्रकूट लिंक एक्सप्रेस वे के लिए प्लस 36,230 करोड रुपे प्रपोस किया गया है 594 किलोमेटर की गंगा एक्सप्रेस वे के लिए मेरट से प्रियागराज तक पर ने गोरगपुर इंडेस्ट्रियल कोरिडोर के लिए 200 करोड रुपय का बजट यहां पे ऐलोकेट किया है ठीक है सिंपल बात यह कि बाई गोरगपुर इंडेस्ट्रियल टाउन सी पा जाएगी कई लोग को रोजगार मिल जाएगा और यहां पे जो घीडा है गोरगपु इसलिए लिए लिखा हुआ है उत्तरदे सरकार ने गोरगपुर लिंग एक्सप्रेसवे के दोनों और गोरगपुर में ओध्योगिक गलियारा यानि की इंडेस्ट्रियल कोरिडोर है उसके लिए 200 करोड रुपय वंटित किये हैं इसके अलावा सरकार ने पूरवांचर और गुंदेल खंड एक्सप्रेसवे के साथ 6 इस्थानों पर ओद्योगिक निर्माण परिसर इस्तापित करने का निर्ने लिया है इंडेस्ट्रियल कोरिडोर बनाये जा रहे हैं इंडेस्ट्रीज आएं इंवेश्ट्मेंट आएं इंवेश्ट्मेंट आएंगे तो भाई इं इंडस्ट्रियल मैनुफेक्ट्रिंग कॉंप्लेक्स को सिक्स प्लेसे पर लाना है जिस में से चार कॉंप्लेक्स बनेंगे पूर्वांचल एक्सप्रेश के किनारे और दो कॉंप्लेक्स बनाया जाएंगे यह बुन्देल खंड 6200 करोड रुपय दिये गए हैं फिर उसके लावा भाई सरकार ने ग्रामीर सडकों के लिए 1525 करोड रुपय वंटित किये हैं रूरल एरिया के लिए रूरल रोट के लिए और जितने भी जो ये सुगर मिल एरिया है वहाँ पे अग्रिकल्चर मार्केटिंग फैसिल्टीज के अग्रिकल्चर मार्केटिंग के लिए मार्गो को चौड़ी करन और सुद्र सुद्र रिनोवेशन करने के लिए रिसेंपल बात यह 200 करोड रुपय दिये जाएंगे अग्रिकल्चर मार्केटिंग सुगर मिल वाले एरिया के लिए 500 करोड रुपय दिया जाएगा वाई रोड रुड बना दो बड़ियां से आ सके हैं लोग अच्छे से प्रोडैक्ट रुडस दिया ग्याए बाकी 3473 करोड रुपय दिया गया है गरिकल्चर मार्केटिंग फैसिल्टीज के लिए ब्रिजेज और रोड्स बनाने के लिए तो भाई क्रिसी विपरंस उगिदाओं के लिए पुल और सडकों के कार के लिए 3470 करोड रुपया है और 200 करोड रुपय दिया है रोड को और चोड़ा करने के लिए ठीक है इसके अलाबा भाई kings रेल्वे ओरवे Talk Brожно के लिए 1700 करोड रुपय का ऐलोकेशन के लिए बजट ने रेल्वे ओरेड ब्रुज निर्मान के लिए 1850 kind करोड रुपय का ऐलोकेशन थुला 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 थे ले लेग иде ज़्यादा इंपोर्टेंट तो नहीं कुछ कुछ जो इंपोर्टेंट वाला मैंने बता दिया अग्रिकल्चर मार्कनिंग वाला आप देख लिजेगा ठीक है और इसमें देखे जो इस्टेट हाइवे हैं उनके लिए भी ऐसा ही है पचिस सो अठासी करोड रुपे का है और जो प्रमुक जिला मार गएं डिस्टिक्ट वाले उनका किता है पच्छिस सो अठीस करोड रुपिया ये इंपोर्टेंट है एक हजार करोड रुपे दिये गया है किस चीज के लिए रिलिजियस टूरिजम को प्रमोट करने के लिए बजट ने यहां पे प्रपोस किय है एक हजार करोड रुपे किस चीज के लिए दार्म दर्मार्त मार के डिवलप्मेंट के लिए ठीक है ये इंपोर्टन चीज है ये पुचा जबता है भाई दर्मार्त मार के डिवलप्मेंट के लिए कितना दिया गया है एक हजार करोड रुपे दिया गया है बजट में र सड़कों के रख रकाव के लिए 3000 करोड रुपए दिया जाएगा निर्मान के लिए 5000 करोड रुपए की विवस्ता प्रस्तावीत है और द्योगी को और लोजिस्टिक्स पार्कों के चार लान लेन मार्गों के निर्मान काररे साहित चौनी करड, सुद्रणी करड के लिए 50 करोड उपय की वेफस्ता प्रस्तावीत है यह हम देख चुके हैं कि भाई 235 करोड उपय मिलेगा किस चीछ के लिए जासी लिंक एक्स्प्रेस वे और चित्रकूड लिंक एक्सप्रेस के इनके लिए परस्तावीत है इốपी गूवर्मेंट ने बोली दिया है बाई अगर आने वाले सालों में पाउच इंटर्नेस्नल और सोला लूस्टिक एरपोर्ट हो जाएंगे इस्टेट में 21 एरपोर्ट हो जाएंगे वी इंटर्नेस्नल इन है मैंने भी बता दिया यह बड़ा इंपोर्टेंट है भाई ग्लोबल इन्वेस्टर समिट ठीक है 25,000 से जादा इन्वेस्टर आये थे और यहां पे 19,000 से जादा MOU साइन हुए साड़े 33,000 करोड से जादा यहां का इन्वेस्टमेंट आया है बारा फरवरी को हुआ था लखनव में हुआ था यह योगी गवर्मेंट की फ्लेक्शिप स्कीम है यह बना फोकस रहता है बार बार कराते रहते हैं अब यह इवेंट इसले थी कि भाई कई सारे तरीके के पॉल जो को विविशायों और निवेसों के लिए कि गंतव के रूप में बढ़ावा दिया जा सके ठीक है उत्तरवदेश को प्रमोट करने के लिए मतलब उत्तरवदेश भी बिजनेस फ्रेंडली है सब लोग आईए इन्वेश्मेंट करिए यह करिना चाहती है सरकार प्रजेट में फैक्ट बहुत है और राजपाल जी का भी वासर लोगता है उसमें कही सारे फैक्ट थे उत्तरवदेश नंबर वन पे कही जगा है यह सारा आपको याद रखना चाहिए सबसे पहला भाई पियाम आवास जो योजना है उसमें हाउजिंग कंस्रक्शन में प्लस जो पीएफेस पीएफेस पोर्टल है जिससे डीबीटी यानि की डारेक्ट बेन्फिट ट्रांसपर होता है उसमें भी नंबर वन पे यूपी ही है कुछ कॉन्फिक्टिंग फैक्ट्स यहां पे मिल सकते हैं उत्तरवदेश नंबर वन है मिल्क प्रोडक्शन में यान ही है जब करें में उत्तरवदेश से ज्यादा वहाँ पे मिल्क प्रोडक्शन हो गया मेरे साथ है फैक्ट फंस सकता है अगर रजेस स्थनर नंबर वन है ट्व"? बागी किसी और एक्जाम के लिए आप राजस्तान कर सकते हैं उत्तरपदेश में अगर यह कोईशन आया तो फसेगा जरूर क्योंकि कुछ लोग कहेंगे भाई राजस्तान वाले नियूज लेके जाएंगे वह लोग पिर यह देख सकते हैं आपकी क्रशी निवेशों पर किस सब्सानों को वहाँ सब्सेटरी जो है डारेक्ट उनके अकाउंट में आ जाती है फिर वैक्सिनेशन में तो भाई उत्तरपदेश होएगा नमबर वन जब सबस्यादा पॉपलेशन है तो सबस्यादा वैक्सिनेशन भी लगेगी इसमें कोई याद करने वाली जरूत नहीं ठीक है फिर उत्तरपदेश को इंस्पारिंग लीडर के रूप में समानित किया गया है उत्तरपदेश कौशल विकास नीति को लागू करने वाला देश का पर्थमराजी बन गया है ठीक है इस्किल डेवलेप्मेंट पॉलिसी लाने वाला उत्तरपदेश पहला इस्टेट लाग 29,000 मेंडेश वो यूपी में ही हुए है तो यह नंबर वन पर मन्रेगा में भी है मानो दिवस रजित कितने 26,29,000 मानो दिवस रजित करके देश में पहला इस्तान प्राप्त के है मन्रोगा योजना के तहत भी पिर आप देख सकते हैं प्रदानमांति स्वानिदी यो जो योजना नहीं आए थी उसमें जो लोन मिला है उसमें भी नंबर वन पर सबस्यादा यूपी वालों नहीं लोन लिया है अरे बैया जब पॉपलेशन जादा तो हर चीज में अलमुस्ट होते ही है देश का सबसे बड़ा हुप भोकता और श्रम बजार रहे है उत्तर प् महिलाओं के खिलाब जो अपराद होते थे बान अपराद होते थे जितने भी पॉसको एड से समंदी जो मुद्दे होते थे उसमें कन्विक्शन के मामले में उत्तर प्रदेश नंबर वन पर है साट परसेंट लोगों को यहां पर सजा दी गई है जो की देश में सरवादिक है और राश्ट्री औस दूगने से भी अधिक है उत्तर प्रदेश को तीसरे राश्ट्री जल पुरसकारों में सरश्ष्ष राज सेड़ी में देश में प्रथम पुरसकार प्राप्त हुआ है थायड नैशनल वाटर रेवार्ड में भी बेस्ट इस्ट के टेग्री में उत् बड़ते रहते हैं पीम आवाज निर्माणा की संख्या और ग्रामीड आवाज निर्माणा की उत्रश्टा में भी प्रथामिस्तान उत्यूपी को ही मिला है ठीक है उत्तर व्रदेश में हर वीक में स्वास्त मिला लगता है यहाँ पर जो है आप जाके बाकाइदा अपना करा सकते हैं ऐसा करने वाला उत्तरवदेश पहला राज्य है इंडिया का इको सिस्टम इंडिया SM फोरम द्वारा SME में MSME में इस ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तरवदेश को पहला रांक राप्त हुआ है यह सब बहुत ज़्यादा लंबे डॉक्मेंट होते हैं जो इंपॉर्टन चीज़ है बस मैं वही निकाल के लाए हूँ आपके लिए इंफ्रस्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं एक लाक यह दो जार तेज कफी का रहा है उपर दो जार बाइस तेज का दिया है तो यह वाला अपने सबतासी जर करोड से अधा का लोकेशन काई सारी इस बार यह पिक विक निकाली है सरकार ने बिल्कुल केन सरकार के बजट की तरह थोड़ा अट्रेक्ट्व बनाने कोशिश करी है यह आप देख सकते हैं यह उत्तर प्रदेश के क्रशकों की दुरगटना ग्रस्त प्रदेश करोड की बजट विवस्ता प्रस्तावी और भी कई सारे चीजे आप देख सकते हैं नियाय में क्या क्या कर रहे हैं ठीक है 700 करोड रुपे की विवस्ता प्रस्तावीत नियायले परिसल के निर्मार्ण के लिए ठीक है नौर सजीद जन्पदों में पाइले तीन करोड रुपे दिये हैं इलावाद में बनाएंगे इसको इसमें से कई सारे चीजे मैं बता चुका हूँ आप एक बार क्या करिए इसको पिक को थोड़ा पॉस करके आप चाहें तो पढ़ सकते हैं ठीक है परेटन के लिए आप देख सकते हैं बहुत सर्कृट के लिए चालिस करोड रुपा है बुंदिल खण के टूरिजम के लिए चालिस करोड रुपा है इंटरनेशनल और नेशनल मेगा इविट के लिए पांच करोड की बेस्ता है बेसिक सिच्छा में आप देख सकते हैं कि भाई समगर सिच्छा बियान ये बड़ा है इसमें बीस हजार क करोट उपे की वैस्ता प्रिस्तावित है। ओपरेशन काया कल्प के लिए एक हजार करोट उपे की वैस्ता प्रिस्ता की गई है। है ये पाटेशवरी देवी राजविश्य देले के लिए पचास करोड़ के विश्ता है मुरादाबाद मंडल में राजविश्य देले के लिए पचास करोड़ के विश्ता है फिर दूद के लिए देख सकते हैं कि भाई यहां पे भी काफी सारा सरकार का फोकस है जन्पद मेर साथ करोड के विस्ता है नंद बाबा दुगमसन ये इंपोर्टेंट है पसे यहां पर इसके लिए 61.21 करोड रुपए की विस्ता है दोजर तेश्चोबिस पर देखे MSME इंडिस्ट्री को भी सपोर्ट कर रही है सरकार 2022 में जो नीती आई थी इसमें 15% वार्सिक वरद्धी का प्रस्तावित है ये इसके तहट MSME जो भी जितनी भी काईया है उनको पहली बार में चार करोड रुपए तक पूंजी उपादान उपलब्द करने की विस्ता की गई है बड़ी इविंट होने वाली है महा कुम होने वाला है उत्तर प्रदेश में 2025 में उसके लिए भी बाकादा तैयारी करी गई है उसके लिए भी काफी पैसा दिया गया है ठीक है धाई जार करोड रुपए की विस्ता प्रस्तावित है दो जार तेश चोबिस में प्रदेश के चार क्रशी विशुद्यालों में एगरी किरे श्टार्ट अप योजना के लिए 20 करोड के विस्ता प्रस्तावित है कुछ और इंपोर्टेश में प्रती दिन नो किलो मेंटर के चोरी करन और सुद्रनी करन तथा दस किलो मेंटर के आउस्त से नय मार्गों कर ये एक बड़ा important point है महिला एवं बाल विकास के लिए कि बाई प्रदेश में कानून एवं शांती वज़ताब को बनाए रखने के लिए महिलाओं की अधिक से अधिक भागीदारी सुनिक्षित करने के लिए तीन महिला पीएसी बड़ालियन का गठन किया जा रहा है तो कितनी महिला बड़ालियन है पीएसी की उपी में तीन द्यान रखना बागी एक बार पढ़ लो जो important वाले fact थे इसमें cover किये गए हैं बागी अब budget की speech चरप पढ़ लेते हैं हम लोग speech में बहुत सारे important point आपको मिलेंगे mains के लिए जितना प्रीकले जरूरी है maximum चीज़े मैंने आ तक बता दी है आपको आप कुछ question के answer आप देओ उत्तर प्रदेश की जो economy है इंडिया में कितने number पे है number one पे किस state की economy है number two पे कौन सा state है number three पे कौन सा state है top three बताओ जल्दी से